स्री मद्भवद्गीता जितियो अध्याए स्री पर्मार्मनी नमः नमः संजे बोले उस प्रकार करुना से व्याप्त और आसो से पुन्ध तथा व्याकुल नित्रों वाले शोक्युक्त उस अर्जुन की प्रती भगवान मदुसुदन ने यह वचिन का स्री भगवान मोले हे अर्जुन तुझे इस समय असमय में यह मोग किस है तुसे प्राप्त कुआ क्योंकि न तो यह yoh CORs वुद्वभवार आच्रित है न स्वर्ग को देने वाला है और न कृति को करने वाला है इसलिए हैं अर्जुन नभू संकता को मत प्राप्ता हूं तुझ में उच्छ नहीं जान पड़ती हैं परंतब हदय की तुछ दुर्बत्ता को त्याकर कर युद्ध के लिए इस्था ख़चा अर्जुन ने मदुस्दंद में रणमी में किस्वकार बाणों से भिस्म पिताम और दुना चालिके विरुद्ध लड़ूंगा क्योंकि हैं अरिसुदंद वे दोनों ही पूजनी हैं इसलिए इन महानुभाव गुरुजनों को न मार कर मैं इस लोक में बिक्सा का अनभी खाना कल्यान कारक समझता हूं क्योंकि गुरुद्ध से सने हुए अर्थ और काम रूप भगो को ही तो भगूँगा हम यह भी नहीं जानते कि हमारे लिए युद्ध करना और न करना इन दोनों में से कौन सा स्रिष्ट है अत्वा यह भी नहीं जानते कि उन्हें हम जीतेंगे या हमको वे जीतेंगे और जिनको मार का हम जीनावी नहीं चाते, वे ही हमारे आत्मी दृतराश्ट के पुत्र हमारे मुकाबले में खड़े हैं इसलिए कायरता रूप दोश से उपखत हुए सुभाव वाला तथा धर्म के विशई में मुहित चित हुआ मैं आपसे ही पुछता हुँ कि जो साधन निश्चित कल्यानकार को हुआ मेरे लिए कही है क्योंकि मैं आपका शिस्षित हुए इसलिए आपके शरण हुए मुचको शिक्सा दीजी क्योंकि भूमी में निसकंटक धन्धा निसंपन राज को और देवताओं की स्वामीपन को प्राप्त होकर भी में उस उपाई को ही देखता हुँ जो मेरी इंद्रियों के सुखाने वाले शुख को दूर कर सकी संजे बोले है राजन निद्रा को जीतने वाले अर्जुन अंतरियामी स्रीकिष्ट महाराज करती इस प्रकार कर फिर गोविंद भगवान से युद्ध नहीं करूँगा यह इस पश्ट करकर चुप होगए है भरत्वनची तृत्राष्ट अंतरियामी स्रीकिष्ट महाराज दोनों से नाओ के बीच में शोख करते हुए उस अर्जुन को हस्ते हुए से यह वचन बोले स्री भगवान गोड़े है अर्जुन तू न शोख करने योगियो मनुश्यों के लिए शोख करता है और पंडितों किसे वचनों को कहता है पर्म तो जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए भी यह पंडित जन शोख नहीं कर हम सब नहीं रहेंगे, जैसे जीवात्मा की इस देह में बालकपन, जवानी और रधावस्ता होती हैं, वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ति होती है, इस विसे में धीर पुरुष मोहित नहीं होता, है कुंति पुत्र, सर्दिगर्मी और सुक दुख को देने वाले इंद्री और विश्यों की संयोग तो उत्पत्ति, विनाशील और अनित्ति हैं, इसलिए हैं भारत, उनको तुद्ध सहंग कर, क्योंकि हैं पुरुष सुस्रेश्टर, दुख सुक को समान समझने वाले, जिस जीर पुरुष को ये इंद्री और विश्यों की संयोग व्याकु नहीं करते वह मक्च के लिए योग्य हैं, असत्वस्तु की तो सत्ता नहीं हैं और सत्त का अभाव नहीं हैं, इस पकार इन दोनों का ही तत्व, तत्व ग्यानी कुरुष द्वारा देखा गया हैं, नाश्रहित तो उसको जान, जिससे यह संपून जगत, द्रश्य वर्ग व्याक्त है इस अविनाशिक का विनास करने में कोई भी समर्थ नहीं हैं, इस नाश्रहित अप्रमे, नित शरूप, जीवात्मा के यह सब शरीर नाश्वान कहे गए हैं, इसलिए है भरत्वनची, अरजुन तो युद्ध कर, जो इस आत्मा को मारने वाला समझता हैं, तथा जो इसको म मरा हुआ मानता हैं, वे दोनों ही नहीं जानते, क्योंकि यह आत्मा वास्तर में न तो किसी को मारता हैं, और न किसी के द्वारा मारा जाता हैं, यह आत्मा किसी कार में भी न तो जर्मता हैं और न मरता हैं, तथा न यह उत्पन होकर फिर होने वाला हैं, क्योंकि यह अजन वाले जाने पर भी यह नहीं मारा जाता है जो पुरुष इस आज्मा और अव्याई जानता हैं वह पुरुष कैसे किसको मरवाता हैं और कैसे किसको मारता हैं जैसे मनुस्य पुराने उस्तरों को त्याग कर दूसरे नए उस्तरों को ग्रहन करता है वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीरों को त्याग कर दूसरे नए शरीरों को प्राप्त होता है इस आत्मा को शस्तर ही नहीं कार सकते हैं इसको आग नहीं जला सकती, इसको जल नहीं गला सकता और वायू ही सुखा सकता क्योंकि यह आत्मा अच्छेच्छे हैं, यह आत्मा अदाहिय हैं, अकलेद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् इस से हैं अर्जुन इस आत्मा को परियुक्त प्रकार से जान कर तू शोक करने को योग्य नहीं है अर्थात तुझे शोक नहीं करना चाहिए तुझे शोक करना उचित नहीं है किन्तो यदि तू इस आत्मा को सदा जन्मने वाला तुथा सदा मरने वाला मानता है तो भी हे महामावो तू इस पकार शोक करने को योग्य नहीं है क्योंकि इस मानिता के अंसार जन्मे हुए की मत्यू निश्चित है और मरे हुए का जन्म निश्चित है इस से भी इस बिना उपाई वाले विशई में तू शोक करने को योग्य नहीं है है अर्जुन, संपुन प्राणी जन्म से पहले अप्रकट थे और मरने के बाद भी अप्रकट हो जाने वाले हैं, केवल बीच में ही प्रकट हैं, फिर ऐसे इस्तिति में क्या शोग करना, कोई एक महापुरुशी ही इस आत्मा को आश्चर की भाति देखता हैं, वैसे ही दूस कोई अधिकारी पुरुशी इसे आश्चर की भाति सुनता हैं, और कोई-कोई को सुनकर भी इसको नहीं जानता, है अर्जुन, यह आत्मा सब के शरीरों में सदाही अबद्य हैं, इस कारण संपुन प्राणियों के लिए तु शोग करने के योग्यों नहीं हैं, तथा अप धर्मयुक्त युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्यान कारी करत भी नहीं हैं, है पार्थ अपने आप राप्त हुए और खुले हुए स्वर्ग के रार रूप इस प्रकार के युद्ध को भागिवान चतरी लोग ही पाते हैं, किन्तु यह तु इस धर्मयुक्त का भी कथन करेंगे और माननी पुरुष के लिए अपकिर्ती मरन से भी बढ़कर हैं, और जिनकी दृष्टी में तु पहले बहुत सम्मानित होकर अब लभुता को प्राप्त होगा, वे महारती लोग तुझे भई के कारण युद्ध से हटा हुआ मानेंगे, तेरे वेरी ल दुख और क्या होगा, या तो तु युद्ध में मारा जाकर स्वर्ग को प्राप्त होगा, अथ्वा संग्राम में जीद कर प्रत्वी का राज्य भोगेगा, इस कारण हे अरजुन तु युद्ध के लिए निश्य करके खड़ा हो जा, जैपराजे, लाभानी और या बुद्धी तेरे लिए ग्यान योग के विशई में कही गई गई है, और अपको इसको कर्म योग के विशई में सुन। साधन, जन रत्यूरूप, महान भई से रक्षा कर लेता है, है अरजुन इस कर्म योग में निश्चियात्य का बुद्धी एक ही होती है, किन्तु अइस्तिर विचार वाले विवेखिन, सकाम मनुश्यों की बुद्धियां, निश्चयी, बहुत भेदो वाली और अनंत होती है अरजुन, जो भोगों में तर्में हो रहे हैं, जो कर्म कर्म के प्रशिंचक, वेदवाक्यों में ही फृती रखते हैं, जिनकी बुद्धी में स्वर्ग ही परम प्राप्य वस्तु हैं, और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है, ऐसा कहने वाले हैं वे विवेकी जन इस्वकार की चिस पुस्पित अर्था दिखाऊ शोभा युक्तवानी को कहा करते हैं जो की जन्म रूप कर्म फल देने वाली एवम भोग तथा एश्वरी की प्राप्ति के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाव का वर्नन करने वाली है उस्वानी द्वारा जिनका चित्त हर लिया गया है जो भोग और एश्वरी में अत्यनता सकते हैं उन पुरुषों की प्रमात्मा में निश्चियात्मी का बुद्धी नहीं कोती है अरजुन वैद उपरिक्त प्रकार से तीनों गुनों के कारेकार उप समस्त भोगों एवों के साधनों का पतिबादन करने वाले हैं इसलिए तु उन भोगों एवों साधनों में आसकती हीं हर्ष शोकादी द्वंदु से रहित नित्यवस्तु परमात्मा में इस्थित योग सेम को न चहने वाला और स्वाधीन अंत्व करन वाला हो जा सब और से परिपुन जलाशी के प्राप्ट हो जाने पर छोटे जलाशी में मनुष्य का जितना प्रयोचन रहता हैं तेरा कर्म करने में ही अधिकार हैं उसके फलों में कभी नहीं नहीं इसलिए तू कर्मों के फलका हे तू मत हो तथा तेरी कर्म न करने में ही आसकती न हो है धरन जाई तू आसकती को त्याक कर तथा सिद्धी और सिद्धी में समान बुद्धिवाला होकर योग में स्चित हुआ करतभी कर्मों को कर समत्व ही योग कहलाता है इस समत्रूप बुद्धी योग से सकाम कर्म अत्यंत ही निम्न स्रिनी का है इसलिए है ध्रंजय तू समबुद्धी में ही रक्सा का उपाई धूंड अर्थाथ बुद्धी योग का ही आसरे ग्रहन कर क्योंकि फल के हेतु बनने वाले अत्यंत दीन है समबुद्धी युक्त बुरुष पुन्यों और पाप दोनों को इसी लोग में त्याग देता है अर्थाथ बुद्ध से मुक्त हो जाता है इससे तू समत्रूप योग में लग जा, ये समत्रूप योग ही कर्मों में को शलता है अर्थार कर्म बंदन से छुपने का उपाया क्योंकि समभुद्धी से युक्त ज्यानी जन, कर्मु से उत्पन्न होने वाले फल को त्याक कर जन्मुरुप बंदन से मुक्त हो, निर्विकार परमपद को प्राप्त हो जाते हैं जिस काल में तेरी बुद्धी महरुप दल्दल को भलिभाती पार्थ कर जाएगी उस समय तु सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोग और परलोग समंदी सभी भोगों से वेरागी को प्राप्त हो जाएगा बाती-बाती के वचनों को सुनने से विसलित हुई तेरी बुद्धी जब परमात्मा में अचल और स्थीर ठर जाएगी तब तु योग को प्राप्त हो जाएगा अर्था तेरा परमात्मा से नित्ट सैयोंग हो जाएगा अर्जुन वार्च अर्जुन बोले है के शो समाधि में सित्परमात्मा को प्राप्त हुए इस्तिर बुद्धी पुरुष का क्या लक्सन है वह इस्तिर बुद्धी पुरुष केसे बोलता है केसे बीड़ता है और केसे चलता है श्त्री बगवान बोले है अर्जुन जिस काल में यह पुरुष मन में इस्तित संपूर्ण कामनाम उभली बाती त्याग देता है और आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है उस काल में वाश्चित प्रग्य कहा चाहता है दुखों की प्राक्ति होने पर जिसके मन में द्वेग नहीं होता सुखो की प्राक्ति में जो सर्वता निस्प्रह हैं तथा जिसके राग, भई और प्रोध नश्ट हो गए हैं ऐसा मुनी स्थिर बुद्धी कहा जाता है जो पुरुस सर्वत्र स्नेहरहित हुआ उस उस शुब या अशुब बस्तु को प्राप्त होकर न प्रसन होता हैं और न द्वेश करता हैं उसकी बुद्धी स्थिर हैं और कच्छवा सब औरों से अपने अंगों को जिस समेट लेता है वैसे ही जब ये पुरुस इंद्रियों के विश्यों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता है तब उसकी बुद्धी इस्थीर है इंद्रियों की द्वारा विश्यों को ग्रहन न करने वाले पुरुष्ट के भी केवल विसई तो निव्रत हो जाते हैं, परंतु उनमें रहने वाली आसकती निव्रत नहीं होती, इस इस्थित तक पुरुष्ट की तो आसकती भी परमात्मा का साकसाथ कार करके निव्रत हो जाते हैं, है अर्जुन आसकती का नास नहोने के कारण, ये प बुद्धी मान पुरुष के मन को भी बलाग हर लेती है। इसलिए साधक को चाहिए कि वह उन संपून इंद्रियों को वश्म करके समाहिद चित्त हुआ मेरे परायर होकर ध्यान में बैठे क्योंकि जिस पुरुष के इंद्रिया वश्म होती है उसी की बुद्धी स्थीर हो जाती है। विश्यों का चिंतन करने वाले पुरुष की उन विश्यों में आसक्ति हो जाती है। आसक्ति से उन विश्यों की कामना उत्पन होती है। और कामनाओं में विग्न पढ़ने से क्रोध उत्पन होता है। किये हुए अंतह करनवाला साधक अपने वश में की हुई राग द्वेस से रहित इंद्रियों द्वारा विश्यों में विचरन करता हुआ अंतह करन की प्रसंता को प्राप्त होता है। अंतह करन की प्रसंता होने पर इसके संपून दुखों का अभाव हो जाता है। और उस पसंद्चित वाले कर्म योगी की बुद्धी शिग्रही सब और से हर्ट कर एक प्रमार्मा में भली भाती स्थीर हो जाती है। न जीते हुए मन और इंद्रियों वाले प्रुस में निस्यात्मी का बुद्धी नहीं होती और उस अयुक्त मनुष के अंतह करन में भावना भी नहीं होती। तथा भावना ही मनुष को शांती नहीं मिलती और शांती रहित मनुष को सुख सुख कैसे मिल सकता है। क्योंकि जैसे जल में चलने वाली नाओं को वायू हर लेती हैं, वैसे ही विशियों में विचरती हुई, इंद्रियों में से मन जिस इंद्री के साथ रहता है, वह एक ही इंद्री उस अयुक्त पुरुष की बुध्धी को हर लेती है, इसलिए है महाँ बाहु, जिस प्राणियों के लिए जो रात्री के समान उसमित्य ज्यान सुरूप परमानंद की प्राप्ति में इस्थित्प्रग्ययोगी जाकता हैं और जिसनाश्वान सांसारिक्सुप की प्राप्ति में सब प्राणी जाकते हैं परमात्मा के तत्व को जानने वाले मुनी के लिए रात् जैसे नाना नदियों के जल सब और से परिपुन अचल प्रतिष्ठा वाले समुन्दर में उसको विच्वित न करते हुए ही समाजाते हैं वैसे ही सब भोग जिस इस्थित प्रग्य पुरुष में किसी प्रकार का विकार उत्पन किये भी नहीं समाजाते हैं वही पुरुष परमशान्दी को प्राप्त होता है भोगों को चाहने वाला नहीं जो पुरुष संपूर्ण कामनाओं को त्याक कर ममता रहित अहंकार रहित इस्प्रहार रहित वा विचरता हैं वही शांती को प्राप्त होता है अर्था तो शांती को प्राप्त है हे अर्जुन यह ब्रह्म को प्राप्त पुरुस की इस्थिती है इसको प्राप्त होकर योगी कभी मोहित नहीं होता और अंद काल में इस ब्रह्म में इस्थिती में इस्थित होकर ब्रह्मानमान को प्राप्त पुचाता ओम तक्चणिती स्त्री मध्भगवद गीता सुपनिसक्षू ब्रह्म विध्याया योगशास्त्री कश्णार्जून समादे सैंक्योगोगोगोग दितियो अथ्या